नमस्कार, आप देख रहे हैं SPN9news और मैं हूं आपके साथ मनीष कुमार सैनी। पंजाब के पूर्व सीएम और कांग्रेस सांसद charanjit singh channi गुरुवार को हरियाणा के करनाल पहुंचे। यहां उन्होंने manohar lal khattar के किसानों को लेकर की गई टिप्पणी पर कहा कि हरियाणा सरकार ने किसानों के साथ जो व्यवहार किया है वह तो दुश्मन के साथ भी नहीं किया जाता है। वहीं BJP सांसद kangana ranaut के बयान पर Channi ने कहा, उनको सीरियस मत लो, उनका कोई स्टैंड नहीं है, उसने बयान भी वापस ले लिया है, क्यों एक आदमी को घसीट रहे हैं। kangana ranaut का एक बयान वायरल हुआ जिसमें वह तीन कृषि कानूनों को वापस लाने की बात कह रही थीं। उनके बयान से BJP ने किनारा कर लिया और खुद कंगना को वीडियो जारी कर कहना पड़ा। Channi ने कहा कि केंद्रीय मंत्री मनोहर लाल के बयान पर कहा, इन्होंने यानी BJP ने अंबाला में रास्ता बंद किया हुआ है। हुड्डा साहब ने भी कह दिया है कि रास्ता खोला जाएगा, अगर हम आए तो किसान को जाने दिया जाएगा जहां वो जाना चाहते हैं। लाल किले वाली बात जो मनोहर लाल बोलते हैं गलत बोलते हैं। किसानों ने देश के लिए बहुत शहादत दी है। हालांकि इस दौरान हिमाचल की सरकार के द्वारा लिए गए फैसलों पर जब सवाल पूछा गया तो charanjit singh channi उसका जवाब देने से बचते नजर आए। उन्होंने कहा कि यह सवाल हिमाचल में पूछना। manoharlalkhattar ने कहा था कि शंभू बॉर्डर पर आंदोलन करने वाले किसानों के नाम पर एक मुखौटा है और एक ऐसा समूह है जो सरकार के खिलाफ आंदोलन खड़ा करना चाहता है। हरियाणा का किसान आंदोलन नहीं करता क्योंकि हमने किसानों के लिए बहुत काम किए हैं। अब ऐसे में हरियाणा में विधानसभा चुनाव नज़दीक हैं और इस तरह से charanjit singh channi का हरियाणा सरकार और manoharlal khattar पर जो वार है वो कहीं ना कहीं सियासी हलचल को बढ़ाता हुआ नजर आ रहा है। और ऐसे में जिस तरह से कांग्रेस हर हिमाचल प्रदेश में मस्जिद विवाद को लेकर घिरती हुई नजर आ रही है, उसमें सुक्खू सरपा-, सरकार पर तमाम सवालिया निशान खड़े होते हुए नजर आ रहे हैं। और ऐसे में जिस तरह से कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी की अलग-अलग राज्यों में मुश्किलें बढ़ती हुई नजर आ रही हैं, तो अब आगामी विधानसभा चुनाव में तमाम राज्यों में किस तरह से स्थिति देखने को मिल सकती है, ये भी देखना दिलचस्प होगा। फिलहाल आपको इस मुद्दे पर क्या कुछ लगता है, आप अपनी राय हमें कमेंट करके बता सकते हैं। बाकी देश और दुनिया से जुड़ी तमाम जानकारी के लिए आप देखते रहिए SPN9news।